देश भर में कल से श्राद्ध शुरू हो गए हैं और श्राद्ध पर पूजा कैसे करनी चाहिए और क्या कुछ नहीं करना चाहिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। श्राद्ध को लेकर अक्सर कहा जाता है कि इन दिनों में कोई भी खरीदारी नहीं करनी चाहिए, नया घर नहीं खरीदना चाहिए, नई गाड़ी नहीं खरीदनी चाहिए, यहाँ तक कि कोई भी नया काम नहीं करना चाहिए। चाहे वस्त्र खरीदने हो उसमें भी आपको श्राद्ध में नए वस्त्र नहीं खरीदने चाहिए, क्योंकि 16 दिन का श्राद्ध अपने पुत्रों के प्रति, पूर्वजों के प्रति निमित्त पिंडदान होता है और इस दिन अपने पुत्रों को याद करने के दिन होते हैं। जाहिर है 16 दिन बड़े महत्वपूर्ण होते हैं अपने पितरों के प्रति। उस दिन अपने पितरों के लिए पूजा अर्चना करनी चाहिए, उनको याद करना चाहिए और जिस दिन उनका श्राद्ध होता है उस दिन उनके लिए पूजा अर्चना जरूर करनी चाहिए। इन तमाम मुद्दों पर बातचीत करेंगे राष्ट्रपति अवार्ड से सम्मानित Pandit Prem Sharma ji. Prem Sharma ji, आपका स्वागत है News18 पर।
ऐसा है, कल पूर्णिमा और प्रतिपदा दोनों का श्राद्ध हो चुका है। वैसे तो श्राद्ध पक्ष प्रतिपदा से मानते हैं, लेकिन ऐसा है बहुत से लोग ऐसे हैं जिनके जीवन का अंत पूर्णिमा के दिन हुआ। ऐसे में उनका पूर्णिमा को वो श्राद्ध किया जाता है। ये भाद्रपद शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा होती है। श्राद्ध पक्ष अश्विन शुक्ल कृष्ण पक्ष से शुरू होता है और वो अमावस पर्यंत चलता है, यानी कि ये श्राद्ध पक्ष जो है हमारा चौदह तक चलेगा। प्रतिपदा भी कल ही क्यों श्राद्ध हमने किया? क्योंकि वो आज प्रतिपदा बारह बजकर के बाईस मिनट दोपहर तक है। अब ये अपराह्न को स्पर्श नहीं करती है। शास्त्रोक्त जो कथन है, किसी भी श्राद्ध में उस तिथि का अपराह्न को स्पर्श करना, अपराह्न में होना, ये बड़ा आवश्यक तत्व कहा गया है।
पूजा, पूजा सबसे बड़ी महत्वपूर्ण होती है। खास तौर में लोग जानना चाहते हैं पूजा का समय क्या होता है, श्राद्ध पे तर्पण का समय क्या होना चाहिए।
हाँ, ये वैसे जो पितृ कर्म है वो हमें बहुत प्रातः तो नहीं करना चाहिए, लेकिन मध्याह्न और अपराह्न जो है इसके लिए प्रशस्त कहा गया है पूजा पाठ के लिए। और इसमें हम देखिए, हमारे भारत की संस्कृति है, हम सवेरे उठते हैं, अपने दैनिक जो हमारे नित्य नैमित्तिक कर्म हैं वो करते हैं, स्नान इत्यादि से निवृत्त होते हैं। उसके बाद हम पितृ तर्पण के लिए उद्यत होते हैं। पितृ तर्पण इसलिए करते हैं कि वो जिसका श्राद्ध है उनका तो तर्पण होगा ही, लेकिन अन्य जो हमारे परिवार में उस तीन पीढ़ियों में या उससे भी आगे की पीढ़ियों में जहाँ तक हम जा सकते हैं, जहाँ तक हमें पता है या ना भी पता हो तो अमुक नाम से उनके लिए तर्पण करते हैं। और ये तर्पण प्रत्येक दिन ही करना चाहिए, मैं तो ये समझता हूँ श्राद्ध पक्ष में, क्योंकि हमें भगवान सब कुछ दे सकते हैं, लेकिन उन सुखों का उपभोग तो हमें केवल और केवल हमारे पितर ही कराते हैं, हमारे पूर्वज ही कराते हैं। अन्यथा हम अन्यथा हम मतलब उन सुखों का उपभोग करने के अधिकारी नहीं बन पाते हैं।
तो शर्मा जी, क्या एक श्राद्ध पक्ष बड़ा इंपॉर्टेंट होता है सोलह दिन का, क्या कुछ ऐसा नहीं करना चाहिए वो आप हमें बताएंगे, क्या कुछ खास नहीं करना चाहिए?
नहीं, देखिए, करने में तो ये है कि तर्पण प्रत्येक दिन करना चाहिए, भोजन भी प्रतिदिन वितरण करना चाहिए यथा सामर्थ्य के अनुसार।
गरीब लोगों गरीब लोगों को भोजन कराना,
सबको, हाँ, गरीबों को कराओ, जरूरतमंदों को दो, और ये परम आवश्यक है भोजन वितरण। और भोजन से अधिक दान का कोई फल नहीं कहा गया है। भोजन सर्वाधिक जो है पवित्र एक तरह से दान है, क्योंकि हमारे शरीर में जठराग्नि है, उसमें एक तरह से ये हवन होता है और हम अब अपनी भूख को और प्यास को, पिपासा को शांत करते हैं। तो ये वितरण भी होना चाहिए। पूर्वजों का हमें विशेष रूप से, और इन दिनों में ये निषेध कहा गया है कि हम कोई चीज़ वगैरह जो ऐसी है, जैसे कोई मकान है, कोई दुकान है, उसका मुहूर्त है, उसकी खरीदो फरोख्त है, इन दिनों में कोशिश करनी चाहिए कि इससे बचाव रहे।
क्या कारण क्या मानते हैं इसका, क्यों नहीं करना चाहिए?
कारण ये है कि ये देखिए, देने वाला तो ईश्वर है, उन सुखों का उपभोग कराने वाले पितर हैं।
क्योंकि पूरा दिन साल के तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं।
मैं पहले बोल चुका हूं ये बात। तो ऐसी स्थिति में हम मतलब केवल उसको ले तो लिया हमने, लेकिन उसके सुखों के उपभोग की जो एक कल्पना है या विचार है, उसकी पुष्टि नहीं होती ना। मतलब उनसे सुख प्राप्ति, हम मकान लेते हैं तो उसमें सुख से रहेंगे, सुख से हम मतलब वाहन इत्यादि चलाएंगे, ये सारा कुछ जो है ना, मतलब हमें कोशिश करनी चाहिए कि नया कोई भी कार्य हम इसमें प्रारंभ ना करें।
तो ऐसा ऐसा भी माना जाता है पंडित जी कि जो पितरों की अपनी पूजा अर्चना करनी चाहिए, अगर हम, हम पितरों को अपने सुख नहीं रख पाए तो कहीं ना कहीं विघ्न भी डाल सकते हैं। क्या विघ्न होते हैं कि शादी वगैरह भी नहीं हो पाती है या घर में किसी के परिवार में बच्चे नहीं हो पाते हैं, तो ऐसा भी कुछ माना जाता है?
नहीं, देखिए, नहीं, ऐसा है, पितरों पर ही हम निर्भर करते हैं। तीन पीढ़ियाँ हमारे शरीर में प्रत्यक्ष है और तीन बाद की पीढ़ियाँ हमारे शरीर में अप्रत्यक्ष होती है। और जो हमारे जो पूर्वज हैं, जहाँ से हम चले हैं, उनका फोर फादर्स का लहू भी हमारे शरीर में रहता है। तो ऐसे में तीन पीढ़ियों के लिए तो हमें श्राद्ध करना ही है, चाहे वो दादा है या दादी है, परदादा है या परदादी है, वृद्ध परदादा है या वृद्ध परदादी है, या और भी उनके उस समय के समकालीन जो हमारे परिवार के सदस्य रहे होंगे, उनका आगे चाहे कोई आगे नहीं भी चलता है, कई बार ऐसा भी होता है, तो उनका सब दायित्व हम पर आता है। मुझे तो ये कहना है कि 16 के 16 दिन ये पितरों के लिए समर्पित होने चाहिए और बड़े श्रद्धा भाव से, केवल औपचारिकता से नहीं, इनको तो अपने हृदय की गहराइयों से जो चीज़ हमारे अंदर है उसको भी अगर हम औपचारिकता से ही निर्वहन करने लगें तो शायद हम अनुचित कर रहे हैं।
अगर जो लोग गया दूर पड़ता है, बिहार पटना के पास गया, वो लोग वहाँ नहीं जा सकते, तो हरियाणा में कहाँ पर आके वो अपने पितरों के प्रति निमित्त पिंडदान करें?
वैसे तो ये है कि जब श्राद्धों में सोमवार हो और उस दिन अमावस हो तो फल्गु में जो स्नान है और जो पितरों का तर्पण है या पूजा पाठ है या दान दक्षिणा देनी है या भोजन इत्यादि का वितरण करना है, वो बड़ा प्रशस्त कहा गया है।
फल्गु।
गया के समान, मतलब इससे ना पितरों की मोक्ष की एक जो कामना हम करते हैं, जीवन के चार लक्ष्य हमें दिए गए हैं हमारे ऋषियों मनीषियों के द्वारा, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। मोक्ष जो है सर्वोच्च है और वो मोक्ष के लिए मार्ग प्रशस्त करता है इस समय का पिंडदान, और ये गया में प्रशस्ति है।
अगर जो लोग गया नहीं जा पाए, नहीं जा पाते, नहीं जा पाते, दूर पड़ता उनको,
हाँ, गया में कुछ लोग तो कुछ लोग तो वहाँ सोलह के सोलह दिन अपनी उपस्थिति रखते हैं और प्रतिदिन वो अपने नित्य नैमित्तिक कार्य जो उनको वहाँ समझाए जाते हैं, बताए जाते हैं, उनको करते हैं।
करते हैं।
लेकिन अगर सामर्थ्य नहीं है तो ऐसे में कुरुक्षेत्र, कुरुक्षेत्र तो वो भूमि है जहाँ मान लिया किसका, यहाँ तो महाभारत हुआ, अठारह अक्षौहिणी दल यहाँ आया, अब कृष्ण उनको हस्तिनापुर से यहाँ क्यों लेके आए?
यहीं पर उनका भी
हाँ, इसीलिए इसीलिए तर्पण में भीष्म को भी याद किया जाता है। तर्पण देते समय जहाँ अपने पूर्वजों का ध्यान करते हैं वहाँ भीष्म का भी नाम उसमें प्रशस्ति कारक है और उस विधान में पूरा उसका ब्यौरा है। और रही बात ये कि यहाँ इसलिए लाए कि चाहे जल में, चाहे धरती पर, पृथ्वी पर, चाहे अंतरिक्ष में, कहीं भी जीवन का समापन हो और किसी भी प्रकार से हो, तो किसी विधान की कोई आवश्यकता ना पड़े। यहाँ के तो फूल भी हरिद्वार नहीं जाते 48 कोस के। उसके पीछे यही है कि यहाँ ऐसी भूमि जहाँ मोक्ष ही मोक्ष है।
मतलब, मतलब युद्ध की भूमि में जो सैनिक मारे गए उनका भी तर्पण कुरु धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र में।
हाँ, सबका। हाँ, मतलब वो एक भूमि ऐसी, उसको चयनित किया भगवान ने स्वयं द्वापर में श्री कृष्ण के ही तो निर्देशन में वो धर्म युद्ध लड़ा गया ना। तो इसलिए मतलब नितांत सत्य है कि यहाँ अगर पिंडदान किया जाए कुरुक्षेत्र में तो उसका और भी अधिक फल है, क्योंकि एक समय विशेष होता है जब हम किसी को का मतलब किसी कार्य को अपने जीवन में मतलब एक तरह से अपना दायित्व समझ के, अपनी हृदय के से मतलब अपनी जिम्मेवारियों को समझते हुए इनको पूरा करते हैं। पृथु पृथुदक पेहवा, वहाँ भी पिंडदान की प्रशस्ति कही गई है और वहाँ भी बहुत सारे लोग आते हैं। तो इस तरह से ये कर्म जो है ना पितरों के प्रति, ये जब हम उनके अंश हैं तो हमारा दायित्व है उनके प्रति कार्य करने का। उनसे आशीर्वाद हम वो तो देंगे आशीर्वाद। पितर जो है, आप देखिए माता पिता या दादा दादी अपने बच्चों से किस तरह से मतलब एक समर्पित भाव से प्रेम करते हैं, लेकिन आज की परिस्थिति में बच्चों का जो रुझान रुख है वो बदल गया है। पितर या बड़े बुजुर्ग उनसे रुष्ट नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी वो ये चाहते हैं कि ये ठीक मार्ग पर चलें, और उस मार्ग पर चलना, उसमें ये प्रक्रिया भी एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है और इसे करना चाहिए। जहाँ तक है 10 तारीख को कोई श्राद्ध नहीं है, उसका एकमात्र कारण है कि अपराह्न व्यापिनी ना एकादशी है ना फिर उसमें द्वादशी है। जितनी मात्रा में हमारे शास्त्रों में उसको अपराह्न काल को दर्शाया गया है, तो ऐसी स्थिति में उस दिन कोई भी श्राद्ध नहीं होगा। लेकिन तर्पण इत्यादि में वो, क्योंकि वैसे मघा श्राद्ध का भी उसमें उल्लेख आता है, लेकिन वो हाँ पितरों के प्रति वो उस तरह से नहीं होगा।
तर्पण इत्यादि कर सकते हैं। तो उस दिन पूजा अर्चना वगैरह को जो पितृ जो लोग अपने उस दिन श्राद्ध करते हैं उस दिन नहीं करें।
पूजा अर्चना करनी चाहिए, ये श्राद्ध पक्ष चल रहा है, नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो श्राद्ध पक्ष चल रहा है। पक्ष का मतलब है 15-16 दिन का जो वो एक अंतराल का समय है, वो सारा प्रशस्त कहा गया है।
मे, मेरा सवाल ये है पंडित जी कि 10 तारीख का आप कह रहे हैं जिस दिन श्राद्ध नहीं है, ऐसे ऐसा आपके शास्त्रों में है, इसमें जो पंचांग है उसके अंदर है, अगर किसी का 10 तारीख को श्राद्ध पड़ता है किसी बुजुर्ग का, नहीं कि कई बार होता है किसी का तीसरा श्राद्ध पे पूजा कर रहा है, कोई चौथे श्राद्ध पे पूजा कर रहा है, तो 10 तारीख को वो श्राद्ध पे पूजा अर्चना करें अपने पितरों के प्रति या ना करें?
ऐसा कई बार दस तारीख से तो नहीं होता ना श्राद्ध। हाँ तो अब उस दिन जो है ना ना एक नहीं, पितरों के प्रति तो श्रद्धा रखनी ही चाहिए, हमें तर्पण इत्यादि करना चाहिए, लेकिन हम ब्राह्मण को बुलाते हैं, उनको मतलब है हर प्रकार से संतुष्ट करते हैं, भोजन इत्यादि देते हैं, दक्षिणा देते हैं, लेकिन इसमें जो है ना आप वो एकादशी है या द्वादशी, उसमें दोनों ही नहीं है उसमें, क्योंकि अपराह्न को स्पर्श नहीं मान लिया कर रही या करती हैं तो इतना की करती हैं जिसका शास्त्र में निषेध कहा गया है, इसलिए वो श्राद्ध पहले दिन ही प्रशस्त कहा गया है, क्योंकि पहले दिन वहाँ वो तिथि अपराह्न को पूरी तरह से स्पर्श कर रही होगी।
भोजन कराते हैं, दान दक्षिणा करते हैं। ये थे Pandit Prem Sharma ji, जिन्होंने श्राद्ध को लेकर बताया है कि किस तरह से पूजा अर्चना करना चाहिए और किस तरह से अपने पितरों के प्रति निमित्त पिंडदान करना चाहिए। जो लोग गया नहीं जा सकते उनको धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्र में आना चाहिए और अपने पितरों के प्रति निमित्त पिंडदान करना चाहिए, क्योंकि यही वो दरा है जिस दरा पर भगवान श्री कृष्ण के अर्जुन से, भगवान श्री कृष्ण के मुखारविंद से दिया गया संदेश आज भी गूंज रहा है कि कर्म करो, फल की इच्छा न रखो। अशोक यादव, News18 कुरुक्षेत्र।
इसमें।